Hello friends, welcome to Coding Tag. Coding Tag में आपका स्वागत है। मैं योगेश खन्ना आज आपको थ्री एक्सेल्स के फंक्शंस के बारे में बताने जा रहा हूँ, round, round up and round down. ये तीनों फंक्शन ज़्यादातर यूज़ Accountant द्वारा किया जाता है। Accounts के पर्पस के लिए इन फंक्शन का यूज़ किया जाता है। चलिए देखते हैं हम इन फंक्शंस का कैसे यूज़ कर सकते हैं और हम इनको अपनी रूटीन लाइफ में कैसे इस्तेमाल कर सकते हैं। यहाँ पर आप देख रहे हैं कि मैंने कुछ वैल्यूज़ ले रखी हैं डेसिमल में। चलिए मैं एक बार इन वैल्यूज़ को यहाँ पर टाइप भी कर लेता हूँ। मैंने एक वैल्यू को यहाँ पर टाइप कर दिया। अब आप यहाँ पर देख रहे हैं कि मैंने जब टाइप किया 8403.495, यहाँ पर डेसिमल के बाद थ्री वैल्यूज़ आ रही है, थ्री नंबर्स आ रहे हैं डेसिमल के बाद। मैं इसको ROUND ऑफ इस डिक्रीज डेसिमल के थ्रू भी कर सकता हूँ। ये देखिए मैं इसको ROUND ऑफ कर रहा हूँ। अब आप देख रहे हैं कि ROUND ऑफ हो गया। अब जब ये ROUND ऑफ हो गया तो हमें round function की क्या ज़रूरत है? नहीं, ये ROUNDUP सिर्फ आपको दिखाई दे रहा है। अगर आप इसके ऊपर क्लिक करेंगे तो एक्चुअल में ये वही वैल्यू है जो वैल्यू आपको यहाँ पर मैंने दिख रही है और जो मैंने पहले टाइप करी थी। इसीलिए अगर मैं इसको मल्टीप्लाई करूँगा टेन से या किसी भी नंबर से, सो ये रिजल्ट उसी के बेस पे दिखाएगा जो इसकी एग्जैक्ट वैल्यू थी। बट अगर मैं इसको 8403 जो वैल्यू मुझे दिख रही है, जो नंबर मुझे दिख रहा है, इसको मैं टेन से करूँगा तो रिजल्ट कुछ और ही आएगा। सो, अगर आपको सिर्फ दिखाना है ROUND ऑफ और उसको किसी के साथ कैलकुलेट नहीं करना, फिर तो आप इस डिक्रीज डेसिमल का यूज़ कर सकते हैं। अदरवाइज आपको ये round function के थ्रू ही करना होगा। सो, चलिए हम इसको round function के थ्रू करते हैं। मैं यहाँ पर टाइप करता हूँ is equal to round bracket start. यहाँ से मैंने नंबर सेलेक्ट किया। मुझे डेसिमल के बाद कितनी वैल्यूज़ चाहिए, कितने नंबर्स चाहिए, मुझे ज़ीरो, एक भी नहीं, and bracket close and then enter. So यहाँ पर अब आप देखेंगे तो यहाँ पर अब आपका ये जो है ROUND ऑफ हो गया। आप इसको ड्रैग एंड ड्रॉप कर दीजिए ताकि आपके सारी वैल्यूज़ को वो ROUND ऑफ कर दे। ROUNDUP, ROUNDUP में क्या करेगा वो, ROUND में क्या कर रहा था, अगर डॉट के बाद फाइव से ऊपर की वैल्यू है तो वो नीचे वाली वैल्यू को ले रहा था जो एग्जैक्ट ROUND ऑफ कहा जाता है। बट अगर मैं ROUNDUP की बात करूं तो वो हमेशा अप वाली वैल्यू को उठाएगा। ब्रैकेट स्टार्ट, मैंने यहाँ से वो वैल्यू को सिलेक्ट किया, कोमा जीरो ब्रैकेट क्लोज। अब आप देखिएगा eight four zero four, next आएगा nine nine two zero nine, eight nine five four, seven nine three eight. ये अप वाली वैल्यू को उठाएगा, यानी कि उससे नेक्स्ट वैल्यू को उठाएगा। और ROUND डाउन में क्या करेगा, वो नीचे वाली वैल्यू को उठाएगा, यानी कि डॉट डेसिमल के बाद वाली जो नंबर्स हैं उनको वो रिमूव कर देगा।
Comma zero bracket close. So ये देख रहे हैं आप डेसिमल के पहले वाली इसने वैल्यूज़ को ले लिया, उसके बाद वाली वैल्यूज़ को इसने रिमूव कर दिया। Nine nine two zero eight eight nine five three seven nine three seven. So guys अब आपको पता लग गया होगा कि क्या डिफरेंस है round, round up and round down में। ये डिपेंड करता है रिक्वायरमेंट के ऊपर, ये डिपेंड करता है कंपनी टू कंपनी, Accountant के ऊपर डिपेंड करता है कि उसको ROUND ऑफ करना है एग्जैक्टली या उसको ROUNDUP करना है या ROUND डाउन। क्योंकि कईयों में क्या होता है कि eight four zero three suppose ये वैल्यू है, इसके ऊपर डेसिमल के बाद चाहे वन है चाहे टू है, उनको हमेशा उससे नेक्स्ट वाली वैल्यू चाहिए होती है, वो माइनस नहीं करना चाहते। सो, उस पे पर्पज़ के लिए वो ROUNDUP का यूज़ करना चाह करते हैं। कई लोग कहते हैं कि डेसिमल के बाद जितना भी है वो उतना हमने माइनस कर दिया, डिस्काउंट दे दिया, तो उसको वो ROUND डाउन कर देते हैं। और कई में एग्जैक्टली जो ROUND ऑफ कैलकुलेट होता है, जो जेन्युइन ROUND कहलाया जाता है, वो ROUND ऑफ किया जाता है round function के थ्रू। सो गाइस होपफुली आप ये तीनों फंक्शंस के बारे में डिफरेंस जान चुके होंगे और इन फंक्शंस को कैसे यूज़ करना है वो भी आप सीख चुके होंगे। और आप इसी तरीके की और भी फंक्शंस के बारे में जानकारी लेना चाहते हैं और आने वाली वीडियोस में मैं आपको Linux server, Photoshop, Corel Draw, Illustrator और भी बहुत सारे अलग-अलग टेक्नोलॉजी के बारे में आपको नॉलेज देने वाला हूँ। और अगर आप मेरे साथ जुड़े रहना चाहते हैं और आप इसी तरीके से सीखना चाहते हैं और अपनी नॉलेज को और इंक्रीज़ करना चाहते हैं, इन्हेंस करना चाहते हैं, so please like this video and subscribe my YouTube channel. Thank you so much. Bye bye. See you in next video.